नमस्कार दोस्तों, रो filter support में आपका स्वागत है। दोस्तों आपके सामने जो वाटर प्यूरीफायर दिख रहा है ये water purifier Nahi chal raha hai, मतलब इसका बूस्टर पंप आवाज़ नहीं कर रहा है। दोस्तों इसकी जो फिल्टर्स है तो ये रिप्लेसमेंट करने के बाद, मतलब कल फिल्टर रिप्लेस किए थे और ये आज प्रॉब्लम ऐसा आया है, तो क्यों आया होगा और ये water purifier क्यों नहीं चल रहा है, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले ये देखिएगा, ये पिन निकालना है आपको। ये चालू है पिन, पिन का जो बटन है तो ये चालू है, फिर भी यहाँ करंट आया है या नहीं आया है देखते हैं। ये देखिएगा, स्क्रू ड्राइवर लगा दिया मैंने और यहाँ दिख रहा है आपको, ये देखिएगा यहाँ करंट है। इसका मतलब water purifier को इलेक्ट्रिसिटी या फिर जो करंट है तो ये मिल रहा है। तो ये देखिएगा पिन वापस लगा देते हैं और पिन वापस लगा के, पिन लगा के ये देखिएगा ये जो फ्लोट स्विच है ये देखिएगा यहाँ लाइट आया है क्या, आया है, ये देखिएगा, क्योंकि इसका एसी कनेक्शन है दोस्तों, इसलिए फ्लोट स्विच में कनेक्शन होना चाहिए इन आउट में, तभी smps की तरफ हम जाएंगे। ये आउट वाला है तो यहाँ करंट भी होना चाहिए। ये देखिएगा यहाँ, यहाँ भी करंट है, मतलब फ्लोट स्विच का जो इन और आउट है दोनों में भी करंट है। इसका मतलब हमारे smps को क्या गया है, करंट गया है। तो अभी सीधा हमें smps के पास आना पड़ेगा। ये देखिएगा यहाँ मैंने साइड में निकाल कर रखा है ये, तो smps के पास तो करंट आया है, फिर भी smps नहीं चल रहा है। तो ये जो बिफोर वायरिंग है, मतलब एसी साइड का जो वायरिंग है smps का, पूरा की पूरा हमें खोलना पड़ेगा। इसके लिए पहले पिन निकालनी है आपको, और ये जो एसी साइड का जो चेकर टेप लगा हुआ है या फिर वायरिंग है पूरा आपको खोल देना है, तभी हम उसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि आखिर में हुआ क्या है। क्योंकि एसी साइड का यहाँ भी प-, देखना पड़ेगा ना, लाइट आया है, करंट आया है नहीं आया है, बीच में केबल वगैरह कट हुई है तो ये भी कंफर्म करना पड़ेगा। इसके बाद smps change करना है या नहीं करना है ये डिसीजन ले लेंगे। तो ये पूरा, अ, जो टेप है तो ये टेप हमें निकालना पड़ेगा, तभी हम उसको चेक कर पाएंगे। तो इस तरह से ये पूरा टेप निकल चुका है, पूरी वायरिंग अलग-अलग हो चुकी है। ये देखिएगा पूरी वायरिंग अलग-अलग हो चुकी है। अभी ये जो वायरिंग है इसमें से, अ, पॉजिटिव वाली या फिर रेड वाली खोल के देखेंगे कि इसके अंदर करंट है या नहीं है। तो ये देख सकते हैं ये रेड अब वायरिंग तो ठीक लग रहा है मुझे, ये देखिएगा ये, ये रेड वाला है, ये फ्लोट स्विच की तरफ से आया हुआ है, तो इसको खोलना पड़ेगा। तो रेड वाले में करंट होगा तो ब्लैक वाला चेक करना आसान हो जाएगा, इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि ब्लैक वाला उधर ही है, रेड वाला घूम के आया ना, जो रेड वाली वायर है तो ये फ्लोट स्विच की तरफ गई है, तो ये नीचे वाली ब्लैक है, ये देखिएगा। तो इसको भी खोलेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों, लेकिन प्रॉपर आपका जो एनालिसिस है तो ये प्रॉपर एनालिसिस होगा, इसलिए आपको ये खोल के लेना है। ऐसा नहीं करना है direct S M P S change करने का डिसीजन लेना है, ऐसा नहीं है दोस्तों। कभी-कभी क्या होता है एस एम पी एस का भी प्रॉब्लम नहीं होता है, वायरिंग का प्रॉब्लम होता है। तो कस्टमर के ऊपर आपका बैड इंप्रेशन पड़ेगा कि ये कस्टमर यार, आ, ये जो टेक्नीशियन है तो ये क्या कर देता है, सीधा स्पेयर बदल देता है, एनालिसिस नहीं करता है। तो एनालिसिस करना पड़ेगा। ये देखिएगा ये निकाल दिया, ये पूरा की पूरा वायरिंग मैंने निकाल दिया और उसको वन बाय वन चेक करेंगे। ये देखिएगा, ये देख सकते हैं, ये जो ये केबल आई है हमारी बोर्ड से आई है, तो ये जो रेड है ये देखिएगा रेड, ये फ्लूट स्विच की तरफ गई है हमारी वायर, ये रेड वाली, और फ्लूट स्विच से घूम के ये देखिएगा यहाँ आई है, यहाँ फ्लूट स्विच से घूम के आई है यहाँ। तो ये करंट इधर का करंट है ना, और ये जो ब्लैक है ये देखिएगा, ये ब्लैक ये सीधा इधर लगेगी एस एम पी एस, और अपना जो यूवी का चोक है तो वहाँ सीधा लगेगी। ये यूवी चोक की वायर है, ये देखिएगा मैंने जो उंगली लगाई है ये यूवी चोक की वायर है, ये और ये और ये, ये तीनों वायर यहाँ एक साथ जोड़ देंगे हम। इससे पहले थोड़ा छान के लेते हैं ताकि जोड़ने में ये जो वायर है ये एक साथ जोड़ने में चेक करने के बाद हमें आसान हो जाएगा। तो ये देखिएगा अब सब जो वायर है ये मैं क्या करूँगा, जोड़ के लूँगा, छान के जोड़ के लेंगे। दोस्तों video पूरा देखना पड़ेगा दोस्तों, वायरिंग का video भगा के देख के कुछ फ़ायदा नहीं है दोस्तों, ध्यान में रखिएगा। तो ये वायर पूरा जोड़ दिया है और अब चेक करेंगे इसमें करंट है या नहीं है। इससे पहले आपको ये केबल लगानी पड़ेगी। तो ये पिन लगा दी और इस पिन को लगाने के बाद चेक करेंगे, इसका बटन तो ऑन ही है कि एस एम पी एस के पास जो वायरिंग आया है पूरा एसी साइड में, तो उसमें करंट है या नहीं है। अगर उसमें करंट नहीं है तो केबल चेक करेंगे, उसमें करंट है तो S M P S replace करेंगे। ये देखिएगा यहाँ करंट है, मतलब हमारे एस एम पी एस को प्रॉब्लम है दोस्तों। पूरी जो पूरी वायरिंग है, केबल है, तो ये ओके है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये जो रेड वाली वायर है, ये देखिएगा, ये जो रेड वाली, इसमें करंट है और इसमें ही करंट होना चाहिए, तो कोई मैटर नहीं है। जो केबल है अपनी केबल ओके वर्किंग कर रही है, केबल का कुछ भी इशू नहीं है। तो सीधा S M P S side में कर देंगे और नया एस एम पी एस लगाएंगे। नया एस एम पी एस लगाने के बाद ऐसा नहीं है दोस्तों फिर भी चालू हो जाएगा नए, क्योंकि हमने डी सी साइड का जो वायरिंग है इसको चेक करना है। तो इसके एस एम पी एस के रहते हुए तो चेक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये एस एम पी एस अगर ख़राब हुआ है तो डी सी साइड में करंट नहीं जाएगा। इसलिए हम क्या करेंगे, जो नया एस एम पी एस लगाएंगे, यहाँ ये देखिएगा इस तरह से ये जो केबल है तो ये केबल कट मारनी पड़ेगी एसी साइड की, एस एम पी एस की। तो दोस्तों ये इस डीसी साइड है, ये ये डीसी साइड है, इसको कुछ नहीं करना है आपको। आपको सबसे पहले ये देखिएगा, इसको छान के रखना है डीसी साइड को, मतलब बाद में रुकने की ज़रूरत नहीं है। और ये है एसी साइड, जो केबल वाली साइड होती है ना दोस्तों, पिन वाली, तो ये एसी साइड होती है, ध्यान में रखिएगा ये। तो यहाँ सीधा डायरेक्ट करंट होता है, यहाँ ध्यान में रखना है आपको। और इस वाटर प्यूरीफायर का जो इलेक्ट्रिक कनेक्शन है एसी कनेक्शन है दोस्तों, डीसी कनेक्शन नहीं है। डीसी कनेक्शन होता तो ये केबल कट करने की ज़रूरत नहीं होती। तो ये केबल कट के रखे रख दिया और यहाँ से वायर छान लेंगे। और मैक्सिमम कोशिश करें कि डीसी कनेक्शन ही रखें अपने वाटर प्यूरीफायर का, ताकि काट छाट का झंझट नहीं रहता है। तो यहाँ से देखिएगा वायर कट कर दिया और ये छान दिया। आराम से रिलैक्स होके काम करना है दोस्तों, कभी भी कभी भी ध्यान में रखिएगा। भाग दौड़ करोगे तो कुछ तो गलत करके बैठोगे, आप कस्टमर से ही पैसा वसूलेंगे लेकिन आपकी इमेज नहीं रहेगी। कस्टमर इतना ये भी इतना भी ये नहीं होता है। तो ये ब्लैक वाली जो वायर है ये जोड़ दी सीधी डायरेक्ट ब्लैक वाली। इसके बाद ये देखिएगा ये रेड वाली फ्लूइड स्विच की तरफ से आई है, रेड वाली फ्लूइड स्विच, ये देखिएगा ये फ्लूइड स्विच की तरफ से आई हुई, वही हमने कट की थी ना, जो हमारी मेन केबल थी लाइन हमारे दीवार से जो बोर्ड लगा है वहाँ से जो केबल आई है उसका कनेक्शन हमने कट नहीं किया था फ्लूइड स्विच। तो ये ब्लैक वाली जोड़ दी दोस्तों, ब्लैक वाली जो अपनी केबल है, मेन केबल की ब्लैक, अपनी एस एम पी एस की ब्लैक और जो यूवी चोक है उसकी ब्लैक, तो ये पूरा जोड़ दिया, उसको चिकट टेप लगा देते हैं। और जो बचा हुआ है हमारे फ्लोट स्विच की तरफ से आया हुआ रेड, हमारे एस एम पी एस का रेड, ये जोड़ देंगे इसके बाद। और जो अपना यूवी चोक है उसका रेड, तो इस तरह से ये वायर जोड़ देंगे। उतना ही बचा है ना, तो इसको पहले चिकट टेप लगा के लेते हैं जो ब्लैक वाली हमने लगाई। तो ये देखिएगा अभी ये रेड वाली बची है, तो इस रेड वाली को ये ये देखिएगा, ये फ्लोट स्विच की तरफ से आई हुई जो मेरे राइट हैंड में है, फ्लोट स्विच से आई हुई और यूवी चौक से आई हुई, और ये लेफ्ट हैंड की हमारी एस एम पी एस की रेड, तो ये एक साथ जोड़ देंगे। इस तरह से ये जोड़ दिया। अब क्या करेंगे, डीसी साइड, डीसी साइड को चेक करेंगे। तो ये देखिएगा सीधा कट मारना है यहाँ से, पुराना वाला निकाल के फेंक देते हैं एस एम पी एस, और उस वायर को जोड़ देंगे अपने नए वाले एस एम पी एस का जो डीसी वायरिंग है उसको जोड़ देंगे। अच्छी तरह से छान के लेना है ताकि ज्वाइन करने में कोई दिक्कत ना हो जाए। इस तरह से ये वाइट वाली वाइट को और ब्लैक वाली ब्लैक को, ये ध्यान में रखिएगा। डीसी साइड में रेड नहीं होता है, वाइट होता है, ध्यान में रखिएगा। जोड़ के चिकट टेप लगा देंगे वाइट वाली साइड में, और उसका चिकट टेप लगाने के बाद अपना जो पिन है केबल का वो तो उस पिन को लगाएंगे और टेस्ट करेंगे कि ये हमने जो S M P S change किया है ये सही है या नहीं है, हमारा डिसीजन गलत है या सही है। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस कहता है एस एम पी एस ही ख़राब हुआ है, बटन चालू करने के साथ साथ पिन लगाने के साथ साथ अपना वाटर प्यूरीफायर चालू हो जाएगा, ऐसा मुझे लगता है। तो ये चिकट टेप लगा दिया। इसके बाद आपको नज़दीक से दिखाता हुआ देखिएगा क्या किया है। ये ब्लैक वाली रेड वाली वायर आई है अपनी मेन केबल से, और ये फ्लोट स्विच से होकर घूम के देखिएगा यहाँ आई है, ये यहाँ आई है, और यहाँ जो अपना ये वायर है देखिएगा रेड वाला वायर, ये और ये नीचे का पीला वाला है ना, ये ब्लैक वायर है ये, तो इसमें पूरे ब्लैक वायर्स है। तो इस तरह से घूम के यहाँ आया है और यहाँ जोड़ दिया है, देखिएगा रेड अपना वाइट और ब्लैक। और अभी हमारा जो यूएफ है हमने निकाला था, इसको लगा देंगे वापस, ताकि वाटर प्यूरीफायर चालू करने के बाद पानी अंदर ना गिरे या फिर लीकेज हो ही ना सके, क्योंकि ये एस एम पी एस लीकेज की वजह से ही ख़राब हुआ है पहला वाला। तो ये पिन लगा दी, पिन लगाने के साथ अपना वाटर प्यूरीफायर चालू हो गया है। देखिएगा लाइट लग चुकी है, रिजेक्ट वाटर आने लगा है, देख सकते हैं आप रिजेक्ट वाटर आने लगा है। इसका मतलब प्योर वाटर भी आएगा ही आएगा, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आएगा ही आएगा प्योर वाटर। तो पूरा वाटर प्यूरीफायर चालू हो चुका है, देखिएगा पूरा लाइट एलईडी का लाइट है, एलईडी लाइट, तो ये पूरा ब्लिंक कर रहा है। और इस तरह से अगर आप भी अपना वाटर प्यूरीफायर बंद हो गया है, चालू नहीं हो रहा है, लीकेज की वजह से एस एम पी एस ख़राब हुआ है, या फिर कल चल रहा था लेकिन आज नहीं चल रहा है और लीकेज भी हुआ है अंदर, तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं दोस्तों। फ्लोट स्विच बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है इसमें। फ्लोट स्विच अगर ओके है और आपका कनेक्शन अगर एसी है तो इस तरह से आप ये वाटर प्यूरीफायर repair कर सकते हैं। दोस्तों ये video कैसा लगा, अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए thank you.